हलो फ्रेंड्स, पीडी रेसिपीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत ही आसानी से मिंटों में बन जाने वाला बूंदी का रायता यह दही में बनता है और दही के गुंताब जानते ही है बूंदी का रायता अन्ने वेंजनों के साथ खाने का स्वाद बढ़ा देता है यहाँ एक बहुत ही लोग कुप्रिया और स्वादिस्ट रायता है जो की बहुत जटपड बन जाता है इसे मुखे तहा रोटी, चपाती, पुलाओ या बिर्यानी के साथ परोसा जाता है बूंदी का रायता बनाने के लिए सबसे पहले एक बरतन में साधा पानी लेंगे और उसमें बूंदी को पांच मिनट के लिए भीगो देंगे अब एक बरतन में दही लेंगे इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसे अच्छे से फेटेंगे इसमें हमें ठंडा पानी मिलाना है और इस दही को फेट कर थोड़ा सा हमें पतला करना है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा सादा नमक थोड़ा सा काला नमक अब जो बूंदी हमने भीगो कर रखी थी उसका पानी निथार लेंगे इसे छान लेंगे और बूंदी को अब इस दही में हम डाल देंगे अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसमें हम डालेंगे उपर से बारिक कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे आई अब इसे सर्व करते हैं रायता तुरंथ ही बना कर सर्व किया जाता है तो रायता को हम सर्विंग बाउल में निकालेंगे उपर से थोड़ी सूखी बूंदी डाल देंगे थोड़ा सा हरा धन्या भी डाल देंगे अब हलका सा लाल मिर्च का पाउडर बुरग देंगे और हाँ भूने हुए जीरे का पाउडर उपर से बुरग देंगे आप चाहे तो भूनेवे जीरे का पाउडर पहले भी दही में मिला सकते हैं और बाद में उपर से थोड़ा सा बुरग दीजिए तो लीजिए बहुती स्वादेश्ट रायता जटपट तयार हो गया है फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तर लाइक करे और चैनल सब्सक्राइब करे अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए आप स्वस्त रहिए मस्त रहिए नमस्कार